Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Internal Security के current affairs के रिवीजन का ये हमारा दसवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जून महीने के Internal Security के current affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल ICGS Sajag के बारे में है। सजग का मतलब समझते हैं ना, सचेत रहना, अटेंटिव रहना। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने अभी ICGS Sajag को कमीशन किया। ये एक ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। क्या होता है ऑफशोर पेट्रोल वेसल, समझेंगे। सबसे पहले तो इसे गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने इंडिजीनियसली डिजाइन और बिल्ड किया है। किसी के एहसान हमने नहीं लिया है, खुद से ही बनाया है। नाम दिया गया है सजग। फीचर क्या है? एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कई सारे इक्विपमेंट इंस्टॉल किए गए हैं, वेपन्स और सेंसर्स लगाए गए हैं। कैपेसिटी क्या है? ये ट्विन इंजन हेलीकॉप्टर्स को कैरी कर सकता है और चार हाई स्पीड बोट्स को भी कैरी कर सकता है। सिग्निफिकेंस ये है कि पांच ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स हमें बनाने हैं समर्थ क्लास के, जिसमें से ये तीसरा है। अब ऑफशोर पेट्रोल व्हीकल्स क्या होती हैं? ये लॉन्ग रेंज सरफेस शिप्स होते हैं जो लंबी दूरी तक जाके जो हमारा कोस्टल रीजन है उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये हमारा जो मैरीटाइम जोन है उसमें ऑपरेट करते हैं, जो आइलैंड टेरिटरीज हैं उनको भी प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, जिनके पास हेलीकॉप्टर्स के जरिए ऑपरेशन चलाने की कैपेबिलिटी भी होती है। नेक्स्ट आर्टिकल Project-75I के बारे में है। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने, जिसके हेड होते हैं डिफेंस मिनिस्टर, उन्होंने अभी एक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल यानी कि आरएफपी को अपना अप्रूवल दे दिया है। इस प्रोजेक्ट के तहत छह कन्वेंशनल सबमरीन्स को बनाया जाएगा Project-75I के तहत। देखिए, इसके तहत जो छह सबमरीन्स बनाई जाएंगी उन्हें स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत बनाया जाएगा। इस मॉडल का मतलब क्या होता है, वी विल अंडरस्टैंड। इस पूरे प्रोजेक्ट की जो ओवरऑल कॉस्ट होगी दैट विल बी 43,000 करोड़। इस इनिशिएटिव के तहत जो सबमरीन्स बनाई जा रही हैं वो 30 ईयर सबमरीन बिल्डिंग प्रोग्राम जो हमारा 1999 में कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की द्वारा अप्रूव किया गया था उसी के तहत बनाई जा रही हैं। सेवन, Project-75 ये उसका एडवांस वर्जन है या इंटीग्रेटेड वर्जन है 75I। ठीक है, फीचर्स की बात करें तो एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा। इससे ये काफी लंबे समय तक पानी में रह सकते हैं, इन्हें बार-बार ऑक्सीजन को लेने के लिए पानी के ऊपर नहीं आना पड़ेगा। ये इस पूरे इनिशिएटिव में या इस पूरे प्रोजेक्ट में जो पहली सबमरीन हमें मिलेगी वो 2030 तक मिलेगी। बना कौन रहा है? इंडिया की ओर से दो स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। दो हजार मैजागांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड और लार्सन एंड, लार्सन एंड टर्बो यानी कि एल एंड टी। कुछ फॉरेन मैन्युफैक्चरर्स भी हमें मदद दे रहे हैं। कंपनीज के नाम डेफिनेटली आप याद नहीं रख पाएंगे, कंट्रीज आप दिमाग में बैठा सकते हैं। दो हज़ार फ्रांस, जर्मनी, रशिया, स्पेन और साउथ कोरिया, उनकी कंपनीज हैं जो इसमें कोऑर्डिनेट करेंगी, हमारे साथ पार्टिसिपेट करेंगी। सिग्निफिकेंस क्या है Project-75I का? देखिए, ये ऐसा पहला प्रोजेक्ट है जिसको स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत अप्रूवल दिया गया है। मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट को ये इंसेंटिवाइज करेगा और जो हमारा डिपेंडेंट है अभी तक इंपोर्ट के ऊपर उसे भी डेफिनेटली कम करेगा। हम थोड़े सेल्फ रिलायंट बनेंगे। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल का मतलब ये होता है कि एक प्रकार का डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर है ये। इसमें जो इंडिजीनियस मैन्युफैक्चरिंग एंटिटीज हैं हम उनको चूज करते हैं और उसके बाद जो इंडियन पार्टनर्स हमारे हैं वो फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं और उनसे वो सभी जरूरी चीजें खरीदते हैं जो मान लीजिए सबमरीन का एग्जांपल ले रहे हैं तो सबमरीन बनाने के लिए रिक्वायर्ड है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल I-Familia के बारे में है। इंटरपोल ने अभी हाल ही में I-Familia नाम का एक ग्लोबल डेटाबेस लॉन्च किया है। इसकी मदद से हम किसी भी अनआइडेंटिफाइड ह्यूमन रिमेन को पता कर पाएंगे कि वो किससे जुड़ा हुआ है। कुल मिला के हम रिलेटिव्स के डीएनए का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई करने के लिए। I-Familia एक ग्लोबल डेटाबेस होगा जिसका इस्तेमाल हम मिसिंग पर्सन्स को आइडेंटिफाई करने के लिए कर सकते हैं उनके फैमिली मेंबर के डीएनए का इस्तेमाल करके। इससे पुलिस को भी मदद मिलेगी वेरियस केसेस को सॉल्व करने के लिए। यहां पर जो इंटरपोल है उसने, जो कि इंटरनेशनल पुलिसिंग में इन्वॉल्व होता है, उन्होंने कटिंग एज साइंटिफिक रिसर्च का इस्तेमाल किया है। डीएनए को यूज किया जाएगा जो रिलेटिव्स हैं उनके, और ह्यूमन रिमेन्स या फिर अनआइडेंटिफाइड कोई बॉडी मिली है तो उसके जरिए उन्हें आइडेंटिफाई करने की कोशिश की जाएगी। थोड़ा और क्लियर लैंग्वेज में समझना चाहें तो देखिए, होता यह है कि सपोज करिए कि किसी पर्सन ए हैं, इनकी फैमिली का कोई मेंबर मिसिंग है, या तो कंट्री में या कंट्री के बाहर वो कहीं जॉब वगैरह कर रहे थे और वहां से मिसिंग है। इन्हें समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें, because जो जुरिस्डिक्शन है उसी के जरिए वो कुछ पता कर सकते हैं। तो इनके पास एक ऑप्शन ये होगा कि वो इंडिया में पुलिस के पास जाएं और पुलिस इनको कॉन्टैक्ट करवा देगी इंडिया के इंटरपोल ऑफिस से। इंटरपोल ऑफिस इनसे उस व्यक्ति का कोई पर्सनल आइटम मांगेगा, लाइक ब्रश या फिर कुछ और, जिससे उस व्यक्ति का डीएनए मिल सके। अगर ऐसा कोई आइटम नहीं है तो फिर उनके जो रिलेटिव्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, उनका डीएनए कलेक्ट कर लिया जाएगा जिससे उनका डीएनए मैच कर सकता है और उसे जो इंटरपोल है वो अपने डेटाबेस में स्टोर कर देगा। कहीं पर भी जो भी जुरिस्डिक्शन है इंटरपोल का, वहां पर कोई अनआइडेंटिफाइड बॉडी रिमेन मिला है तो वो उसका डीएनए निकाल के अपने डेटाबेस में सर्च करेंगे। अगर किसी व्यक्ति के डेटाबेस के साथ जो डीएनए का डेटा है उसके साथ वो मैच कर जाता है तो पता चल जाएगा कि व्यक्ति किस फैमिली से बिलोंग करता है, किससे बिलोंग करता है। फिर उस कंट्री में इंफॉर्मेशन कन्वे कर दी जाएगी, उस इंडिविजुअल को इंफॉर्मेशन कन्वे कर दी जाएगी। कई बार तो व्यक्ति की मौत हो चुकी होती है लेकिन चूंकि पता नहीं होता, जानकारी नहीं मिल पाती, तो फिर जो डेथ सर्टिफिकेट है वो नहीं बन पाता और भी लीगल ग्लिचेस फेस करने पड़ते हैं। तो एक तरीके से हेल्प हो जाएगी थोड़ी बहुत। मान लीजिए कोई क्राइम का केस है तो वो क्राइम कहाँ से बिलोंग करता है, इसमें पुलिस इस डेटाबेस का इस्तेमाल कर सकती है। इंटरपोल ने ये कहा है कि लोगों का डीएनए डेटा बिल्कुल सेफ रहेगा, सिक्योर्ड रहेगा, और जो क्रिमिनल डेटा वो, क्रिमिनल डीएनए डेटा वो स्टोर करते हैं उससे उसे बिल्कुल अलग रखा जाएगा। So that was all about I-Familia. इसमें देखिए किनशिप मैचिंग की जाएगी, मतलब फैमिली मेंबर्स के साथ डीएनए को मैच करके पता किया जाएगा कि वो कहां से बिलोंग करते हैं। I-Familia में तीन कंपोनेंट हैं। एक डेडिकेटेड ग्लोबल डेटाबेस होगा डीएनए प्रोफाइल का, जो मिसिंग पर्सन के फैमिली मेंबर्स दे सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ताकि अगर उनकी फैमिली में कोई इंडिविजुअल है तो उसकी जानकारी मिल सके। फर्दर उनके पास, इंटरपोल के पास एक डीएनए मैचिंग सॉफ्टवेयर है जिसका नाम बोनापार्ट है। इसे डच कंपनी ने तैयार किया है, डच कंपनी स्मार्ट रिसर्च ने तैयार किया है, डेवलप किया है। फर्दर इंटरप्रिटेशन गाइडलाइंस हैं इंटरपोल की, जिसके माध्यम से पूरा इवैल्यूएशन किया जाएगा, कैलकुलेशन किया जाएगा और पता किया जाएगा कि कौन कहां से बिलोंग करता है। हमारा next article Indo Thai CORPAT के बारे में है। अभी हाल ही में इसका थर्टी फर्स्ट एडिशन हुआ है। इंडिया और थाईलैंड का एक कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल है ये Indo Thai CORPAT. Indian navy और रॉयल थाई नेवी एक साथ मिलकर इसे कंडक्ट करते हैं। इसे 2005 से ही कंडक्ट किया जा रहा है, ट्वाइस अ ईयर, मतलब साल में दो बार, ठीक है। इंडो थाई कॉर्पाट का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि इंडियन ओशन सेफ रहे, सिक्योर रहे, कमर्शियल शिपिंग के लिए भी और इंटरनेशनल ट्रेड के लिए भी। इससे दोनों देशों की नेवी के बीच में अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है और इंटरऑपरेबिलिटी भी इंक्रीज होती है। इंडिया की ओर से पार्टिसिपेट किया गया इंडियन नेवल शिप सरयू के द्वारा और थाईलैंड की ओर से एच टी एम एस। इसके अलावा दोनों ही देशों ने अपने डोर्नियर मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट को भी इसमें शामिल किया। दो और एक्सरसाइज जो इंडिया और थाईलैंड के बीच में होती हैं, दो हज़ार एक्सरसाइज मैत्री, ये दोनों देशों की आर्मीज करती हैं, और एक्सरसाइज सियाम भारत, ये दोनों देशों की एयरफोर्स करती हैं। I N S Saryu की बात करें तो ये एक नेवल ऑफशोर पेट्रोल वेसल है जिसे डिजाइन और बिल्ड किया गया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। ये हमारा खुद का हमने खुद ही बनाया है, मतलब किसी से हमने लिया भी नहीं है, ठीक है। ये ओशन को सर्विलांस कर सकता है और पेट्रोलिंग रिक्वायरमेंट जो इंडियन नेवी की है उसे भी पूरा करता है। आर्टिकल है वो आइडेक्स डीआईओ के बारे में है। डिफेंस मिनिस्टर ने अभी हाल ही में बजटरी सपोर्ट अप्रूव किया है चार सौ अट्ठानवे पॉइंट आठ करोड़ का आइडेक्स डीओ के लिए, जिसका फुल फॉर्म है innovation for defence excellence defence innovation organisation. पांच सालों के लिए पूरा फंड होगा। देखिए, इंडिया चाहता है कि हमारे पास डिफेंस के फील्ड में बहुत बढ़िया बढ़िया इक्विपमेंट हो, लेकिन बनाएगा कौन, ये बड़ा सवाल है। इनोवेटिव कंपनीज होंगी वही ऐसे सॉल्यूशंस ला सकती हैं। इस पूरी स्कीम को इसी उद्देश्य से लॉन्च किया गया था अप्रैल 2018 में, ताकि इंडिया में डिफेंस के फील्ड में जो इनोवेशन और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट है उसे बढ़ाया जा सके। इसके लिए हम चाहते हैं कि एरोस्पेस और डिफेंस के फील्ड में काम करने वाली इंडस्ट्रीज एक साथ आएं, जिसमें एमएसएमई हो सकती हैं, स्टार्टअप हो सकते हैं, इंडिविजुअल इनोवेटर्स हो सकते हैं, आर एंड डी इंस्टीट्यूशंस और एकेडमिया भी हो सकते हैं। इसमें जो डिफेंस मिनिस्ट्री है वो उनके सामने कई तरीके के चैलेंजेस रखती है। चैलेंजेस में वो ये बताते हैं कि हमें क्या चाहिए, अगर आपके पास इसके लिए कोई सोल्यूशन है, कोई प्रोटोटाइप है, कोई आइडिया है तो आप हमारे पास लेकर आइए, हम आपको फंड करेंगे। इसमें फंडिंग दी जाती है, ग्रांट दिया जाता है जो 1.5 करोड़ तक का होता है अगर आप उनके पास कोई बढ़िया सा आइडिया लेकर जाएं। लेकिन हाँ, उस आइडिया में, उस प्रोटोटाइप में इतना पोटेंशियल होना चाहिए कि उसे फ्यूचर में इंडियन डिफेंस और एरोस्पेस की नीड के लिए अडॉप्ट किया जा सकता हो। तो आपको फंडिंग मिलेगी, आप उस पर काम आगे बढ़ाइए। आइडेक्स का ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर है, हमें रैपिड डेवलपमेंट करना है, जो भी डिफेंस के टेक्नोलॉजीज हैं हमें उन्हें इंडिजनाइज, इंडिजनाइज करना है, अपने यहाँ बनाना है और इनोवेशन लेकर आना है एरोस्पेस सेक्टर में, वो भी कम टाइमलाइन में। हमें एक कल्चर ऑफ एंगेजमेंट डेवलप करना है जहां पर स्टार्टअप्स जो हैं वो इंकरेज हों और आए इनोवेशन के फील्ड में, डिफेंस के फील्ड में।
हमें को क्रिएशन जो टेक्नोलॉजी का है उसे एम्पावर करना है ताकि डिफेंस और एरोस्पेस के सेक्टर में एक साथ मिलकर इनोवेशन को देखा जा सके। इस पूरे इनिशिएटिव को चलाने की जिम्मेदारी है, नोडल बॉडी कौन है? DIO, DO, defence innovation organisation. 2018 में जब ये पूरा इनिशिएटिव लॉन्च किया गया उसी समय डीओ को भी बनाया गया। उनके पास एक कॉर्पस ऑफ फंड भी दिया गया इस पूरे इनिशिएटिव को फंड करने के लिए। डीओ की बात करें तो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसे कंपनीज एक्ट ऑफ 2013 के सेक्शन 8 के तहत बनाया गया। फाउंडिंग मेंबर्स इसके दो हैं, हेल और बेल। हेल मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और बेल मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। जो डीओ है वो पॉलिसी गाइडलाइंस प्रोवाइड करवाएगा इडेक्स के लिए। हालांकि इडेक्स का काम बिल्कुल अलग है, ऑटोनॉमस है, ये केवल गाइडलाइंस देंगे। और हाँ, जो सीईओ होगा वो डीओ और इडेक्स का एक ही होगा, ताकि एक और तो दोनों अपने अपने फील्ड में इंडिपेंडेंट होकर काम करें। फर्दर सीईओ एक होगा तो कोऑर्डिनेशन बढ़िया बना रहेगा, दिक्कत नहीं होगी ना। कुछ और इनिशिएटिव्स हैं जो डिफेंस के फील्ड में लॉन्च किए गए हैं। डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, दो कॉरिडोर डेवलप किए जा रहे हैं, एक उत्तर प्रदेश में, दूसरा तमिलनाडु में, जिसके आसपास डिफेंस की इंडस्ट्रीज को इंसेंटिवाइज किया जाएगा और डेवलपमेंट्स किए जाएंगे। दूसरा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन डिफेंस। 2018 में एन चंद्रशेखर टास्क फोर्स का गठन किया गया था इंप्लीकेशन स्टडी करने के लिए कि अगर एआई का इस्तेमाल हम डिफेंस में करते हैं तो नेशनल सिक्योरिटी के लिए उसके क्या इंप्लीकेशंस हो सकते हैं। इसी आधार पर मार्च 2019 में दैपा का गठन किया गया। दैपा एक एजेंसी है, defence artificial intelligence project agency. DAIPA का ऑब्जेक्टिव यह है कि डिफेंस में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल को आगे बढ़ाया जाए, एआई रोड मैप तैयार किया जाए और जो डिफेंस के पीएसयूज हैं लाइक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, जो एम्यूनिशन, आर्टिलरीज वगैरह डेवलप करते हैं, उनको भी एआई इनेबल्ड प्रोडक्ट्स डेवलप करने के लिए इंसेंटिवाइज किया जाए। आर्टिकल सिप्री ईयरबुक 2021 के बारे में है। अभी हाल ही में स्वीडन के एक थिंक टैंक, नाम है Stockholm International Peace Research Institute, short में सिप्री, उन्होंने 2021 के लिए अपना ईयरबुक रिलीज किया है। तो क्या हो गया, इंडिया में भी Ministry of Electronics and Information Technology India yearbook release करती है। फर्दर प्रतियोगिता दर्पण भी ईयरबुक निकाल देता है। तो सिप्री के ईयरबुक में क्या खास है? डेफिनेटली कुछ खास है। ये दुनिया भर में डिफेंस की जो सिचुएशन है उसे पोर्ट्रे करते हैं, दिखाते हैं। फर्दर किस देश के पास कितनी न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं उसकी भी क्रेडिबल जानकारी इनके द्वारा दी जाती है। हाल की इनकी रिपोर्ट में क्या निकल के आया? हाल की रिपोर्ट में यह पता चला कि इंडिया के पास राइट now 2021 के स्टार्ट का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग 156 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, जबकि पिछले साल इंडिया के पास महज 150 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हुआ करते थे। बढ़िया बात है, ये सब तो ठीक था, लेकिन जैसे ही खबर आई कि पाकिस्तान के पास 2020 में 160 न्यूक्लियर वॉरहेड्स थे और अभी 165 हैं, तो मीडिया हाउसेस में इस बात को काफी तेजी से डिस्कस किया जाने लगा कि पाकिस्तान के पास इंडिया से ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड्स क्यों हैं और इंडिया इस पर कुछ करता क्यों नहीं, मतलब हम अपनी न्यूक्लियर वॉरहेड्स की संख्या को क्यों नहीं बढ़ाते।
जबकि real cause of concern Pakistan नहीं, रेदर चाइना है। चाइना के पास जहां 2020 में महज 320 न्यूक्लियर वॉरहेड्स थे, वो बढ़कर 2021 में 350 हो चुके हैं। You can understand कि ना केवल उनके पास बहुत ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, रेदर उनके बढ़ने का क्रम भी बहुत ज्यादा है, लेकिन हमारा कंसंट्रेशन ज्यादा पाकिस्तान पर रहता है। देखिए, एक लिमिट के बाद इस बात से ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा कि आपके पास कितने न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं। अगर आपने उन्हें बनाकर बैंक में रख दिया है या फिर फ्रिज में रख दिया है, आप उन्हें मेंटेन नहीं करते, तो उसका क्या मतलब है कि आपके पास कितने नंबर्स हैं या आपने उन्हें कितना पॉइंट ही बना रखा है ना। देखिए, एक डायमेंशन और होता है कि आपने कितने डिप्लॉय कर रखे हैं। लाइक यूएसए के पास 5550 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, उन्होंने डिप्लॉय केवल 1800 कर रखे हैं, तो बाकी के वॉरहेड्स को इस्तेमाल करने में उन्हें समय लगेगा। फर्दर दूसरा डायमेंशन ये आता है कि कौन सा देश अपने वॉरहेड्स को मेंटेन करने में कितना खर्च करता है। पाकिस्तान इंडिया से आधे से भी कम खर्च करता है अपने इंडिया से भी ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड्स को मेंटेन करने में, जबकि चाइना के पास ना केवल हमसे 6 गुना से ज्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, रेदर वो हमसे 4 गुना से ज्यादा खर्च भी करते हैं उन न्यूक्लियर वॉरहेड्स को मेंटेन करने में। तो चाइना ज्यादा कॉज ऑफ कंसर्न है, ना कि पाकिस्तान। 9 ऐसे देश हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, those are USA, Russia, UK, France, China, India, Pakistan, Israel और नॉर्थ कोरिया। और इन सभी का अगर आप टोटल न्यूक्लियर वॉरहेड कैलकुलेट करेंगे तो आपको मिलेंगे 13,080 न्यूक्लियर वेपन्स। यूएसए और रशिया मिलाकर दुनिया में जितने भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनका 90% कवर कर लेते हैं। देखिए, यहां लिस्ट दी गई है कि किसके पास कितने न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं। यूएसए 5550, रशिया 6255 सबसे ज्यादा, देन यूके 255, फ्रांस 290, चाइना 350, इंडिया 156, पाकिस्तान 165, इजरायल 90 और नॉर्थ कोरिया 40 से 50। इंडिया के पास न्यूक्लियर ट्रायड की कैपेबिलिटी है। हम जमीन, हवा और पानी तीनों जगहों से न्यूक्लियर अटैक कर सकते हैं। जमीन से अटैक करने के लिए हमारे पास है पृथ्वी 2, अग्नि 1, अग्नि 2, अग्नि 3, फर्दर अग्नि 5 जिसकी कैपेसिटी 5000 किलोमीटर की है। हवा से अटैक करने के लिए हमारे पास है सुखोई 30, मिराज 200 और अभी हमारे पास राफेल भी आ गया है। फर्दर समंदर में से अटैक करने के लिए हमारे पास सिर्फ एकमात्र nuclear powered ballistic missile submarine है, नाम है आईएनएस अरिहंत। तो हम तीनों ही जगहों से अटैक कर सकते हैं। सिप्री की बात करें तो ये एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है जो कि दुनिया भर में कॉन्फ्लिक्ट, आर्मामेंट, आर्म कंट्रोल और डिसआर्मामेंट के लिए काम करता है। इसे 1966 में स्टॉकहोम में स्टैब्लिश किया गया था। ये डेटा एनालिसिस और रिकमेंडेशन देते हैं जो भी इनके पास sources, policy maker, research, media से इकट्ठा होते हैं उनके माध्यम से। अब देखते हैं क्या इस प्रकार का कोई क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा पूछा गया है। देखिए, यूपीएससी ने अग्नि 5 मिसाइल के बारे में एक बार प्रश्न पूछा था। तीन स्टेटमेंट थे कि ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, दूसरा इसे केवल लिक्विड प्रोपेलेंट की मदद से ही फ्यूल किया जाता है, और तीसरा ये न्यूक्लियर वॉरहेड को 7500 किलोमीटर दूर तक मार सकता है।
आपको बताना था कौन सा सही है कौन सा गलत है। बताइए कौन सा जवाब आपका सही है गलत है। देखिए हमें पता है, अगर कुछ ना भी पता हो तो अग्नि फाइव की जो रेंज है वो 5000 किलोमीटर की है, तो ये तो आप क्रॉस कर दीजिए। जैसे ही आप तीसरा क्रॉस करेंगे जवाब निकल के आ जाएगा वन ओनली। मतलब इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं कि न्यूक्लियर कैपेबिलिटी कैसी है किसकी, ठीक है। कल ईयू नेवफॉर एक्सरसाइज के बारे में है। देखिए यहाँ पर ईयू का मतलब है यूरोपियन यूनियन, नेव का मतलब है नेवल और फॉर का मतलब है फोर्स। मतलब यूरोपियन यूनियन के नेवल फोर्स को आप ईयू नेवफॉर बोल सकते हैं। तो इंडियन नेवी और ईयू नेवफॉर के बीच में अभी इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है गल्फ ऑफ एडन में। गल्फ ऑफ एडन के बारे में जानेंगे, लेकिन पहले बात करते हैं इस एक्सरसाइज की। ऐसा पहली बार है कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन की नेवल फोर्सेस एक साथ आई हैं एक्सरसाइज के लिए। देखिए ईयू की जो नेवल फोर्सेस हैं वो काउंटर पायरेसी मिशन में अक्सर एक्टिव रहती हैं सोमालिया के कोस्ट के आसपास, और इंडियन नेवल फोर्सेस भी इसके लिए काम करती रहती हैं। तो अगर दोनों में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होगा तो काम डेफिनेटली आसान हो जाएगा। ईयू की सभी कंट्रीज यहाँ पर पार्टिसिपेट करने के लिए नहीं आई हैं, रेदर जो कंट्रीज आई हैं, मतलब जिनके शिप्स इसमें आए हैं, those are Italy, Spain और फ्रांस। बाकी इंडिया तो दूसरी ओर था ही। एम बिल्कुल ये है कि दोनों जो ईयू के नेवल फोर्सेस हैं और इंडिया की हैं, ये वार फाइटिंग स्किल्स में आपस में कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश कर सकें, इनकी इंटीग्रेट करने की एबिलिटी बेहतर हो ताकि हम पूरे रीजन में पीस, सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी को इंश्योर कर सकें। सिग्निफिकेंस की बात यह है कि दोनों देशों के इससे जो स्किल्स हैं, वॉर फाइटिंग स्किल्स हैं, वो इन्हेंस होंगी। जो दोनों नेवीज के शेयर्ड वैल्यूज हैं, हम उनको एक बार फिर से इंश्योर कर पाएंगे कि समंदर में फ्रीडम होनी चाहिए मूवमेंट के लिए। हम ओपन, इंक्लूसिव और रूल बेस्ड जो इंटरनेशनल ऑर्डर की बात करते हैं उसके लिए भी काम किया जा सकेगा। गल्फ ऑफ एडन की बात करते हैं, इसे गल्फ ऑफ बरबरा भी कहा जाता है। डीप वाटर गल्फ है। आपको अगर आसपास के रीजन्स देखने हो तो इस गल्फ के नॉर्थ में आपको मिलेगा यमन, जबकि इसके पश्चिम में आपको मिलेगा जिबूती और सोमालिया मिलेगा आपको इसके साउथ में। नॉर्थ ईस्ट में ये रेड सी से कनेक्ट होता है, यहां पर है रेड सी। इस मैप में देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। ये है गल्फ ऑफ एडन, ये है रेड सी, ये है स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंदेब। इस लिहाज से आप कह सकते हैं कि जो बाब अल मंदेब स्ट्रेट है ये रेड सी को गल्फ ऑफ अडन से कनेक्ट करता है। और next article integrated theatre command के बारे में है। अभी हाल ही में एक हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है जिसमें नेवी, आर्मी, एयरफोर्स के साथ साथ जो कंसर्न मिनिस्ट्रीज हैं उनके भी रिप्रेजेंटेटिव होंगे। क्यों बनाई गई है ये कमेटी? वाइडर कंसल्टेशन के लिए। कैसा कंसल्टेशन? कंसल्टेशन इस बारे में कि क्या हमें integrated tri service theatre command बनाना चाहिए।
क्या होता है ये integrated tri service theatre command? इसको समझने के पहले आपको समझना होगा मतलब क्या होता है थिएटर कमांड का। मैं आपको बता दूं कि थिएटर कमांड में जो वर्ड थिएटर है वो एक ज्योग्राफिकल रीजन को रिप्रेजेंट करता है सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से, जहां पर आर्मी, नेवी और एयरफोर्स ऑपरेट करते हैं। इंडिया को कई सारे थिएटर्स में बांटा गया है और हर रीजन में थिएटर कमांड्स वर्क करते हैं। दिक्कत की बात यह है कि अभी एक ही रीजन में एक से ज्यादा थिएटर कमांड वर्क करते हैं। वो आर्मी के लिए अलग, नेवी के लिए अलग और एयरफोर्स के लिए अलग होते हैं। जैसे सदर्न रीजन में आपको केरला में दो थिएटर कमांड हेडक्वार्टर दिख रहे हैं, एक सदर्न नेवल कमांड ये नेवी के लिए है और दूसरा सदर्न कमांड जो कि एयरफोर्स के लिए है। सिमिलरली आप वेस्टर्न रीजन में आएंगे तो वेस्टर्न कमांड दिखेगा आर्मी के लिए और वेस्टर्न कमांड आपको एयरफोर्स के लिए भी दिखेगा, और ऐसा ही केस आपको ईस्टर्न रीजन में भी मिलेगा। इसमें दिक्कत लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन की होती है। एक जगह पर आर्मी और एयरफोर्स दोनों को एक साथ अटैक करना है, लेकिन दोनों के कमांडर अलग-अलग हैं। दिक्कत होगी कोऑर्डिनेशन को स्टैब्लिश करने में, रिसोर्सेज को मोबिलाइज करने में और प्लान चार्ट आउट करने में। कैसा हो अगर हम ट्राई सर्विस कमांड बनाएं जहां पर कमांडर एक ही हो और उसके अंडर में आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों ही हो, उसे रिसोर्सेज को मोबिलाइज करने में, अटैक्स को कोऑर्डिनेट करने में या डिफेंस को मैनेज करने में आसानी होगी। बिल्कुल यही प्लान चल रहा है, इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड बताने की, बनाने की बात चल रही है। तो क्या इंडिया में अभी तक कोई भी integrated tri service theatre command नहीं है? ऐसा नहीं है। देखिए, प्रेजेंटली दो ज्वाइंट कमांड्स हैं जिनमें से आप एक को integrated tri service theatre command बोल सकते हैं। अंडमान एंड निकोबार कमांड है जो 2001 में बनाया गया था, और दूसरा है स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड एसएफसी, ये 2003 में बना था। इसका काम वैसे इंडिया में जो भी न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं उन्हें प्रोटेक्ट करना है। यहाँ पर तीनों ही सर्विसेज इंटीग्रेटेड तरीके से काम करती हैं। अभी बात चल रही है कि हम इंडिया को अलग-अलग हिस्सों में बांटें और उनमें एक ट्राई सर्विस थिएटर कमांड बनाएं, जहां पर हम सभी रिसोर्सेज को आसानी से मोबिलाइज कर पाएंगे और पूरी इफिशियंसी के साथ ऑपरेशंस चला पाएंगे। जो इंटीग्रेटेड थिएटर कमांडर होगा वो किसी एक विंग के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, रादर तीनों विंग्स को रिस्पॉन्सिबल होगा। जो सेकतकर कमेटी है उन्होंने तो तीन इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड बनाने की बात की थी, एक नदर्न चाइना बॉर्डर के लिए, एक वेस्टर्न पाकिस्तान के लिए और तीसरा सदर्न जो मैरीटाइम रोल परफॉर्म करेगा। हालांकि वर्तमान की जरूरतों के हिसाब से 8 या 9 थिएटर कमांड बनाने की बात चल रही है। सिग्निफिकेंस बिल्कुल साफ है, रिसोर्सेज का डुप्लीकेशन नहीं होगा, इंटीग्रेशन आसान होगा। लाइक अगर आपको नेवी एयरफोर्स दोनों को मेंटेन करना है तो दोनों को फाइटर जेट चाहिए, आप दोनों को चार-चार दे रहे हो। अच्छा होगा कि एक ज्वाइंट कमांड हो और उसके पास 6 हो, तो वो ज्यादा एफिशिएंसी के साथ 6 के साथ काम कर पाएंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल क्रिवक या फिर तलवार स्टेल्थ फ्रिगेट्स के बारे में है। फ्रिगेट का क्या मतलब होता है? ये युद्धपोत होते हैं, जो बड़े युद्धपोत होते हैं उनको फ्रिगेट कहा जाता है और जो फ्रिगेट से छोटे होते हैं उनको कॉर्वेट्स कहा जाता है।
तो देखिए, अभी इंडिया में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ये दूसरा क्रिवेक क्लास स्टेल्थ शिप बना रहा है, जिसके लिए उन्हें टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर किया गया है रशिया के द्वारा। क्रिवेक या फिर तलवार स्टेल्थ फ्रिगेट्स, ये सीरीज ऑफ फ्रिगेट्स या गार्ड शिप्स हैं जिन्हें आप पेट्रोल वेसल्स या पेट्रोल बोट बोल सकते हैं, जिन्हें सोवियत यूनियन बनाया करता था 1970 के दशक में। इनका उद्देश्य बिल्कुल साफ था, नेवल मिशंस को कंप्लीट करना। अगर कोई एनिमी सबमरीन है या फिर कोई बहुत बड़ा सरफेस शिप है तो उसे ढूंढकर मार गिराना, ये इसका काम हुआ करता था। इंडियन नेवी के पास वर्तमान में 6 क्रिवेक क्लास फ्रिगेट्स हैं, जिनका वजन लगभग 4000 टन के आसपास है। ये दो बैचेस में काम करते हैं, तलवार क्लास और अपग्रेडेड तेग क्लास। अभी हम नए क्रिवेक क्लास स्टेल्थ फ्रिगेट्स को खरीदने की तैयारी कर रहे हैं। 2016 में इंडिया और रशिया ने साइन किया एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट, जहां पर हमने प्लान बनाया कि हम 4 क्रिवेक या फिर तलवार स्टेल्थ शिप्स खरीदेंगे। इनमें से जो 4 हैं उनमें से 2 को तो रशिया खुद से ही बनाकर यहां भेज देगा, बाकी के जो 2 हैं उनको गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा बनाया जाएगा। टेक्नोलॉजी रशिया हमें दे देगा। रशिया के साथ ये अच्छी बात है, वो जब भी हमें कोई डिफेंस के इक्विपमेंट देते हैं तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में ज्यादा ना नुकुर नहीं करते। यूएसए के साथ या बाकी वेस्टर्न अलाइज के साथ ये बहुत दिक्कत है। फीचर्स की बात करें तो इस बार जो शिप्स हम बना रहे हैं, जो 4 शिप्स हम ले रहे हैं, ये पहले वालों की तुलना में 300 टन ज्यादा वजनी है, ज्यादा कैपेबल है। ये अपने साथ ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को कैरी कर सकते हैं। रशिया से बहुत सारे मिलिट्री इक्विपमेंट हमने लिए हुए हैं जो इंडिया की सिक्योरिटी को इंश्योर करते हैं। इंडिया के पास केवल एक ही एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य, वो भी हमारे पास रशिया से ही है। हमारे पास है nuclear attack submarine Chakra second जो कि सर्विस में है, वो भी रशिया से बिलोंग करती है। आर्मी का टी नाइन और T seventy two main battle tank, S four hundred Triumph missile system और इंडियन एयरफोर्स के लिए सुखोई थर्टी एम के आई फाइटर्स, ये सब रशिया से बिलोंग करते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है information fusion centre for Indian Ocean region के बारे में। इसका शॉर्ट फॉर्म है I F C I O R. United Kingdom ने अभी हाल ही में इस बॉडी के लिए अपना लियाइजन ऑफिसर नियुक्त कर दिया है। ये एक संपर्क अधिकारी होता है जो इस बॉडी के साथ कांटेक्ट करेगा as a representative of United Kingdom. देखिए, ये बॉडी मैरीटाइम डोमेन में अवेयरनेस फैलाने के लिए वर्क करती है। 2018 में इसे बनाया गया था, जिसमें ये बॉडी जो रीजनल कंट्रीज हैं इंडियन ओशन रीजन में उनके साथ कोऑर्डिनेट करेगा और जो मैरीटाइम डेटा है उसके लिए एक रीजनल रिपोजिटरी की तरह वर्क करेगा, जहां पर सारा डेटा इकट्ठा किया जाएगा। वर्तमान में इसके 21 पार्टनर देश हैं और 22 मल्टीनेशनल एजेंसीज हैं पूरे ग्लोब में जो इसके साथ काम करती हैं। इसका हेडक्वार्टर है इंडिया के गुर-, गुरुग्राम में।
वर्किंग देखिए, ये वाइट शिपिंग या फिर कमर्शियल शिपिंग का जो भी डेटा है वो सभी देशों के साथ शेयर करता है। मैरीटाइम इंफॉर्मेशन कैसे कलेक्ट की जाए उसकी ट्रेनिंग भी देता है और इन्फॉर्मेशन को शेयर भी करता है। फर्दर अभी जो इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है वो वर्चुअल मेथड से की जाती है, like telephone call, fax, email, video conferencing. इसके अलावा सभी देश अपने अपने संपर्क अधिकारी भेजते हैं इस बॉडी में, जो उनके देश की ओर से यहां पर कोऑर्डिनेट करता है। I F C I O R ये मैरीटाइम सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करता है इस पूरे रीजन में और सभी लोगों के लिए एक कॉमन सिचुएशन तैयार करता है कि सभी देश अच्छे से काम कर सकें। अगर हम इस संपर्क अधिकारी यानी कि लियाइजन ऑफिसर की बात करें तो ये ऑफिसर सीधे-सीधे इंडियन आर्म फोर्सेस और जो बाकी के दूसरे देशों के संपर्क अधिकारी हैं उनके साथ मिलकर इस अवेयरनेस के डोमेन में वर्क करते हैं। इंडिया ने तेरह देशों से इंटरनेशनल लियाइजन ऑफिसर्स को इनवाइट किया था, जिनमें ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, जापान और यूएस ऑलरेडी भेज चुके हैं। यूके पांचवा देश है जिसने अपना संपर्क अधिकारी भेजा है। हमारा next article project sea bird के बारे में है। यूनियन डिफेंस मिनिस्टर ने अभी प्रोजेक्ट सी बर्ड को रिव्यू किया, जो कि करवार नेवल बेस पर तैयार किया जा रहा है। प्रोजेक्ट सी बर्ड ये एक बहुत ही बड़ा नेवल इंफ्रा प्रोजेक्ट है। कर्नाटका के करवार में ये चल रहा है। प्रोजेक्ट के में हम करवार में एक बहुत बड़ा नेवल बेस तैयार कर रहे हैं, जो इंडिया के वेस्ट कोस्ट पर होगा। ऑब्वियसली कंप्लीट हो जाने के बाद ये वेस्ट कोस्ट पर हमारा सबसे बड़ा नेवल बेस होगा। फर्दर सुएज कनाल की अगर आप ईस्ट में देखेंगे तो ये सबसे बड़ा नेवल बेस होगा जो तैयार रहेगा इंडिया में। फायदा ये होगा कि इससे हमारी ऑपरेशनल रेडीनेस बढ़ेगी, हम ट्रेड, Economy, ह्यूमैनिटेरियन एड और जो वहां पर पायरेसी वगैरह होती है उसे भी कंट्रोल करने में ज़्यादा कैपेबल हो जाएंगे। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आईएनएस तबार के बारे में है। आईएनएस तबार को अभी हाल ही में डिप्लॉय किया गया है कि ये अफ्रीका और यूरोप के देशों के साथ ज्वाइंट एक्सरसाइज करेगा। आईएनएस तबार एक तलवार क्लास स्टेल्थ फ्रिगेट है। फ्रिगेट बड़े युद्धपोतों को कहा जाता है, जो छोटे युद्धपोत होते हैं उनको कॉर्वेट कहा जाता है। इसे इंडियन नेवी के लिए रशिया के द्वारा बनाया गया है। ये शिप जो है ये versatile range of weapons and sensors का इस्तेमाल करता है और बहुत पहले जो स्टेल्थ फ्रिगेट्स इस्तेमाल किए जाते रहे हैं उनमें से एक है। इंडियन नेवी के वेस्टर्न फ्लीट के पास ये जहाज है, ये वॉरशिप है जो कि मुंबई में वेस्टर्न नेवल कमांड के अंडर में फंक्शन करता है। करेगा कि क्या ये? ये देखिए Gulf of Aden, Red Sea, Suez Canal, Mediterranean Sea, North Sea, Baltic Sea, वहां पर जो वेरियस पोर्ट्स हैं उनसे गुजरेगा। इन बिटवीन जो यूके का यूके की रॉयल नेवी है उनके साथ एक्सरसाइज कोकन, एक्सरसाइज वरुण जो फ्रेंच नेवी के साथ होता है, एक्सरसाइज इंदिरा जो कि रशियन फेडरेशन नेवी के साथ होता है, उन सभी में ये पार्टिसिपेट करेगा। इससे पूरे रीजन में मैरीटाइम सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करने की कोशिश की जाएगी। यहाँ पर देखिए इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। कई बार ये शिप्स वगैरह न्यूज़ में आते हैं और हमें लगता है कि अरे शिप्स थोड़ी पूछेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, ये पूछे जाते हैं तो आपको इनकी डिटेल्स पता होनी चाहिए। एटलीस्ट ये है क्या। जैसे 2016 के Prelims में यूपीएससी ने पूछा था कि आईएनएस अस्त्रधारिणी हाल ही में न्यूज़ में देखा गया, उसका बेस्ट डिस्क्रिप्शन क्या है? क्या ये एम्फीबियस वॉरशिप वॉरफेयर शिप है, न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है, टॉर्पीडो लॉन्च रिकवरी वेसल है या फिर न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर है? बताइए क्या है ये? अगर आपने पढ़ा हो, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व किया हो। वैसे इसका सही जवाब सी है, ये एक टॉर्पीडो लॉन्च रिकवरी वेसल है। तो मतलब अगर इस प्रकार के वॉरशिप, फ्रिगेट या कॉर्वेट न्यूज में आ रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा, आपसे पूछे जा सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल दुनिया के पांचवें ओशन यानी कि महासागर के बारे में है। नेशनल ज्योग्राफिक मैगजीन ने अभी हाल ही में सदर्न ओशन को रिकॉग्नाइज किया है दुनिया के पांचवें महासागर के रूप में। वो उम्मीद करते हैं कि बाकी के ऑर्गेनाइजेशन भी इसे फॉलो करेंगे। इसके पहले दुनिया में चार महासागर बताए जाते थे, Arctic Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean और अभी जो पांचवां ओशन बताया जा रहा है that is southern ocean, जो कि अंटार्कटिका के चारों ओर है। ऐसा नहीं है कि ये कोई ऑल ऑफ सडन हमें नया महासागर मिल गया है, ये पहले से ही था। हम इसे पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन और इंडियन ओशन का हिस्सा मानते थे, लेकिन अब कुछ स्पेसिफिकेशन की वजह से हम इसे एक अलग नाम देने का फैसला कर रहे हैं। आर्टिकल है वो अग्नि पी मिसाइल के बारे में है। यहां पर पी इंडिकेट करता है प्राइम को। प्राइम ये एडवांस वर्जन है किसका, समझेंगे। बिफोर that अभी हाल ही में new generation nuclear capable ballistic missile Agni P को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। कहां से? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड से, जो कि बालासोर में उड़ीसा की कोस्ट पे है। अग्नि पी यानी कि अग्नि प्राइम, ये एडवांस वर्जन है अग्नि वन क्लास की जो मिसाइल है उसका। IGMDP integrated guided missile development programme के तहत कई सारी मिसाइल्स को डेवलप किया जा रहा है। अग्नि उसी का हिस्सा है। अग्नि सीरीज में अभी तक पांच मिसाइल्स बन चुकी हैं, अग्नि वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, और जो अग्नि सिक्स है उसका अभी टेस्ट चल ही रहा है, मतलब उस पर अभी डेवलपमेंट्स चल रहे हैं, अभी टेस्ट नहीं हुआ है। अग्नि पी एक कैनिस्टर बेस्ड मिसाइल है, मतलब मिसाइल को एक कैनिस्टर में रखा जाता है ताकि उसे कैरी करना आसान हो। ऐसे कैनिस्टर में मिसाइल को एक प्रकार का एक प्रोटेक्टिव लेयर होता है जिसमें मिसाइल्स रखी जाती हैं, इन्हें आसानी से कैरी किया जा सकता है और कैनिस्टर में होने की वजह से इनको फायर करने का जो टाइम है वो भी रिड्यूस हो जाता है, इनकी मोबिलिटी और स्टोरेज काफ़ी बेहतर हो जाता है। तो अग्नि पी जो है वो कैनिस्टर बेस्ड मिसाइल है। देखिए अग्नि सीरीज की जो पांच मिसाइल्स हैं उनमें अग्नि वन आया था 2012 में, इसकी क्षमता 700 किलोमीटर की है। अग्नि टू 2013 में आया 2000 किलोमीटर की क्षमता के साथ। अग्नि थ्री आया 2015 के जनवरी में, 2500 किलोमीटर से 3000 किलोमीटर के बीच की इसकी मारक क्षमता है। अग्नि फोर आता है नवंबर 2015 में, 3500 से 4000 के बीच की इसकी क्षमता है। देन आता है अग्नि फाइव, यहां पर देखिए अग्नि फोर है ये, ठीक है। अग्नि फाइव आता है दिसंबर 2016 में, इसकी क्षमता 5000 या उससे ज्यादा है, 5500 से 5800 ऑपरेशनल रेंज मानी जाती है। हालांकि चाइना का ये मानना है कि इसकी रेंज 8000 से ज्यादा है।
जो इंडिया बताता नहीं है। वेट लगभग पचास हज़ार के जी है, लेंथ साढ़े सत्रह मीटर। खैर ये तो बेसिक डिटेल्स हैं। आप ये जानते रहिए कि अग्नि सीरीज के मिसाइल्स हैं। अग्नि वन को एडवांस करके अग्नि प्राइम तैयार किया गया है। ये जो लॉन्च है ये आसान होगा रेल और रोड से भी, because इसमें कैनिस्टर का इस्तेमाल किया जा रहा है और लंबे समय तक इसे स्टोर किया जा सकता है। अग्नि थ्री की तुलना में इसका वेट पचास परसेंट तक कम होगा और जो मिसाइल है ये एक हज़ार से दो हज़ार किलोमीटर के बीच तक मारक क्षमता रखेगी। मतलब जो इसका प्राइम टारगेट होगा वो होगा पाकिस्तान, because China का जो मेनलैंड है वो काफ़ी दूर है, इस रेंज की मिसाइल चाइना को हिट नहीं कर पाएगी। अग्नि पी ना केवल अग्नि वन को रिप्लेस कर सकता है बल्कि पृथ्वी और अग्नि टू मिसाइल्स को भी रिप्लेस कर सकता है because of its advance capability. Because इन सब मिसाइल्स को आज से दो डिकेड पहले बनाया गया था और इन टेक्नोलॉजीज को अब मोर और लेस आउटडेटेड माना जाता है, तो आवश्यकता थी कि इनका कुछ एडवांस वर्जन डेवलप किया जाए जो कि अब हमारे सामने है। अग्नि मिसाइल के बारे में बात करें तो इसे integrated guided missile development programme के तहत स्टार्ट किया गया था। उन्नीस सौ अस्सी में इसे कॉन्सेप्चुलाइज किया गया था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा। वो चाहते थे कि इंडिया मिसाइल टेक्नोलॉजी में सेल्फ सफिशिएंट बने। पांच मिसाइल्स इसमें डेवलप किए गए हैं जिनका शॉर्ट फॉर्म आप याद रखने के लिए पटना याद रख सकते हैं। P stands for Prithvi, A Agni, T Trishul, N Nag और A Akash. Prithvi short range surface to surface ballistic missile है। वहीं अग्नि भी बैलिस्टिक मिसाइल है डिफरेंट रेंज की, इसमें पांच वेरिएंट्स आए हैं। Trishul short range low level surface to air missile है। नाग थर्ड जनरेशन की एंटी टैंक मिसाइल है और आकाश मीडियम रेंज का सरफेस टू एयर मिसाइल है। इस प्रकार का प्रश्न यूपीएससी ने दो हज़ार चौदह के प्रीलिम्स में पूछा था कि जो अग्नि फोर मिसाइल है उसके संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत। पहला तो ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, दूसरा ये लिक्विड प्रोपेलेंट के द्वारा रन किया जाता है, तीसरा इसकी जो रेंज है वो सात हज़ार पाँच सौ किलोमीटर की है। पहली बात, वैसे देखिए अगर आपको कुछ ना भी पता हो तो इतना तो पता होगा कि अग्नि फाइव की भी जो रेंज है वो पाँच हज़ार पाँच सौ से पाँच हज़ार आठ सौ है, तो सात हज़ार पाँच सौ अग्नि फोर की कैसे हो सकती है? वो तो पाँच की भी नहीं है, फाइव की भी नहीं है, तो तीन गलत हुआ। तीन जैसे ही आप काटेंगे आपको आपका जवाब मिल जाएगा, केवल पहला सही है। यहाँ पे सॉलिड प्रोपेलेंट का इस्तेमाल होता है, लिक्विड का नहीं। तो सही जवाब आपका ए निकल के आएगा, वन ओनली।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.